या देवी सर्वभूतेश शक्ति रूपेल संस्थिता नमस्तसे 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 नमो नमहा शक्ति की उपासना का पर्व नौरात्र प्रतिपदा से नौमी तक निश्चित नौते थे नो नक्षत्र, नो शक्तियों की नवधा भक्ती के साथ सनातनकाल से मनाय जा रहा है सरो प्रथम शिराम चंदरजी ने इस शारदिय नौरात्र पूजा का प्रारंब समुद्र तटपर किया था और उसके बाद दसमे दिन लंका विजय के लिए प्रस्थान किया और विजय प्राप्त की तभी से असत्य अधर्म पर सत्य धर्म की जीत का पर्व दशहरा मनाय जाने लगा आदिशक्त के हर रूप की नौरात्र के नौ दिनों में क्रमशा अलग-अलग पूजा की जाती है नौरात्र उत्सो देवी अंबा का प्रत्निधत्तु है वसंत की शुरुवात और शरद रुद की शुरुवात जलवाई और सूरज के प्रभावों का महत्वपोन संगम मना जाता है इन दो समय मादुर्गा की पूजा के लिए पवित्र आउसर माने जाते हैं तोहार की तिथियां चंदर कैलेंडर के अनुसार निर्धारित होती है देवी मा की तीसरी शक्ती का नाम है चंदर घंटा नौरात्र उत्सो पासन में तीसरे दिन की पूजा का अत्यदिक महत्व है इस दिन साधक का मन मनिपूरु चक्र में प्रविष्ठ होता है देवी चंदर घंटा की ग्रपा से साधक को अलोकिक वस्तूओं के दर्शन होते हैं देवी सुगंधियों का अनुभव होता है और कई तरह की धनिया सुनाई देने लगती है जिससे मन विकारों से मुक्त होकर परम शांती का अनुभव करता है देवी मा की तीसरी शक्ती चंदर घंटा जो परम शांती धायक है कल्यानकारी है और इसलिए हमें निरंतर देवी मा के इस पवित्र विक्रा को ध्यान में रखकर साधना करनी चाहिए उनका ध्यान हमारे इहलोक और परलोक दोनों के लिए कल्यानकारी है मा चंद्रघंटा के मस्तक पर घंटे के आकार का आधा चंद्र है इसलिए देवी को चंद्रघंटा कहा गया इनके शरीर का रंग सोने के समान अत्यधिक चमकीला है देवी मा के दस हाथ हैं वे खडग और अन अस्त्र शस्त्र से विभूशत हैं सिंग पर सवार देवी मा चंद्रघंटा की मुद्रा युद्ध के लिए उत्यत रहने की है इसके घंटे सी भयानक ध्वने अत्याचारी दानव धैत राक्षस इन सभी दुषप्रवत्यों के लिए अत्यन भैंकर है और इस ध्वने को सुनकर वो कम्पित होते हैं प्रेत आदिसे मुक्ति प्रदान करने वाली हैं देवी मा चंद्रघंटा देवी मा की आराधना से साधक में वीर्ता और निर्भायता के साथ सौमिता और विनम्रता का भी विकास होता है इसलिए हमें मन वचन और कर्म के साथ काया को विहित विध विधान से परशुद और पवित मा चंद्रघंटा की शानागत होकर उनकी उपासना और आराधना करनी चाहिए। मा चंद्रघंटा की आराधना से वीरता निर्भैता के साथ साथ विनमरता का भी विकास होता है। का ऐसा वेक्तुत विक्सित होता है जो अपने संपर्क में आने वाले हर वेक्ति को प्रभावित करता है। इसलिए मन वचन और कर्म से हमें देवी मा के स्वरूप की आराधना करनी चाहिए। पूजा करनी चाहिए, अर्चना करनी चाहिए, ध्यान और स्मरन करना चाहिए। या देवी सरव भूदेश मा चंद्रघंटा रूपेंड संस्थिता नमस्तस से नमस्तस से नमस्तस से नमो नमहा। हे मा सरवत्र विराजमान और चंद्रघंटा के रूप में प्रसिद अम्बे आपको मेरा बार बार पड़ाम है। मैं आपको बारम बार नमन करता हूँ, हे मा मुझे सब पापों से मुक्ती प्रदान करें। अगली कड़ी में हम बात करेंगे देवी मा के चौथे सुरूप कुश्मान्डा देवी की। यदि आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है, तो आपसे अन्रोध है कि हमारे यूटूब चैनल को सस्क्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें। देवी मा की गृपाय आप पर सदयों भनी रहे। जै मादुरके।